मैसल्फ डाइटीशन शिल्पा, वकिंग एज़ सीनिय क्लिनिकल डाइटीशन इन हिलिंग हॉस्पिटल चंडिगर आज हम इस वीडियो में बात करते हैं कि डेली रूटीन में आपने कैसे अपना डाइट फॉलो करना है आफ्टर गॉल ब्लेडर स्टोन रिमूवल और पिताशे रिमूव होने के बाद जब आप मॉर्निंग में उठते हैं तो आपने एक ग्लास पानी, वाम वाटर हो गया और ग्रीन टी हो गई, लामन टी हो गई अगर आप चाए पीते हैं तो यून ओप्रमिल्क यूज कर ना है लोग फैट मिल्क भी उसके बाद यूज कोन वह प्रेण स्नेक्स उते हैं जो अन्डियन ब्रेग्वस होता है वह लह सकते हैं बट उसमें आपका low fat milk और आपका जो curd यूज़ कर रहे हैं या फिर आपने fried नहीं add करना अपना normal आपका without घी बटर वाला आप Indian breakfast ले सकते हैं अगर आप non vegetarian है तो आप egg whites भी use कर सकते हैं उसके बाद आपका mid morning में mid morning में आपका healthy bowel होना चाहिए fruits का fruits में आसच कोई restrictions नहीं होती बट यस अगर patient diabetic है तो हम फिट वो diabetic के according आपका diet modify होता है ठीक है आपका lunch time पे एक proper salad का bowel होना चाहिए with your chapati, normal dal यस सबजी and curd अगर use करते हैं तो small bowel curd आपने use करना है right उसके बाद आपने like low fat milk वाल tea like limited amount of milk यूज कर सकते हैं green tea आपके लिए बहुत जादा effective है because वो liver detoxify करती है plus आपने roasted cereals या मखाना's fox nuts जैसे बोलते हैं वो यूज करेंगे compare to your like biscuits and rust उसके बाद आपको अगर भूख लगती है तो like आपने lemon water and coconut water यह सब आप यूज कर सकते हैं आपने कभी भी एक like big amount of thali or big amount of आपने खाना नहीं खाना एक साथ उसके बाद क्या होता है आपको excessive gastritis और flatulence और stomach एक हो सकता है तो always आपके small frequent meal होने चाहिए daily का at least your 5-6 meals होने चाहिए compare to your big meals इस diet plan को आप follow करिए अगर इसके लावा अगर कोई भी क्वेरी होती है आप मुझे healing hospital में आकर मिल सकते हैं मैं आपको proper guide करूँगी आपके according आपका जो schedule अभी आप follow कर रहे हो उसमें आप क्या गलतियां कर रहे हो किसकी वज़े से आपको और problems face करनी पड़ रही है तर्रम उसके आपके जो भी डेली रूटीन में follow कर रहे हैं तो थैंक यू सो मुझ वाचिंग मैं वीडियो इत हैल्दी बी हैल्दी